हेलो, Assalamualaikum, welcome to Feast with Shahana. आज हम बनाएंगे Ramadan स्पेशल pudine ki chutney। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मेरी वीडियोस के साथ अपडेट रहने के लिए बेल का आइकन दबाना ना भूलें। यहाँ पर हमें ग्राइंडर की ज़रूरत पड़ेगी। ग्राइंडर में हम pudina डाल देंगे। जितना क्वांटिटी pudine की है उसकी हाफ़ क्वांटिटी हरे धनिए की होगी। ये हरा धनिया भी डाल, ये बहुत ही आसान chutney है। ये पकौड़ों के साथ खा सकते हैं आप, रायते में भी मिला सकते हैं, बहुत टेस्टी होती है। ये अदरक के टुकड़े डाल दें। मिर्च आप अपने हिसाब से डालें, आप तीखा खाते हैं तो ज़्यादा डालें, मैं ज़्यादा डाल रही हूँ क्योंकि हम लोग तीखा खाते हैं, तो आप अपने हिसाब से डाल लें। ये हो गया ज़ीरा। ये ऑप्शनल है, अनारदाने का पाउडर है ये, मुझे अच्छा लगता है तो मैं डालती हूँ। अगर घर में आपके पास ना हो तो आप उतना कोई टेंशन नहीं लें, उसके बगैर बना लें। ये नमक हो गया, न, नमक भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें। ये नींबू का रस हो गया। थोड़ा सा पानी डाल दें इसमें, ज़्यादा मत डालें, थोड़ा डालें, पतली हो जाएगी नहीं तो chutney. अभी आप जो है इसको मशीन चला लें, तीन चार बार फिरा लें मशीन को तो हो जाएगा, ग्राइंड हो जाएगा, अच्छा सा पेस्ट बना लें। अगर सही नहीं फिर रही है तो थोड़ा और पानी डाल लें। थोड़ी गाढ़ी गाढ़ी रखें, इसे पतली मत करें। आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं, पूरा एक महीने के लिए आप स्टोर कर सकते हैं इसे। ये हो गई हमारी pudine ki chutney तैयार। इसे एयर टाइट कंटेनर में डालिए आप। चलो इंशाअल्लाह मैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ आपसे मुलाकात करूँगी। अल्लाह हाफिज़।